हेलो प्यारे दोस्तों, तो आज के इस वीडियो में हम कक्षा आठ का आपका गणित यानी कि Maths का सिलेबस डिस्कस करेंगे, जो कि आपका करंट सेशन 2023-24 के एग्ज़ाम के लिए है। और इससे पहले मैंने Maths का सिलेबस अपलोड किया था class 8 का, लेकिन वो इंग्लिश मीडियम में था। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको आपके Maths का जो सिलेबस है वो हिंदी मीडियम में बताने जा रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। और ये जो सिलेबस है ये खासकर दिल्ली के गवर्नमेंट स्कूल के स्टूडेंट्स के लिए है। तो देखिए, मैं आपको सबसे पहले आपके mid-term exam का सिलेबस बताने जा रहा हूँ, फिर उसके बाद मैं आपको final exam का सिलेबस भी बताऊँगा। तो देखिए, सबसे पहले आपका पार्ट दो यानी कि चैप्टर नंबर दो जो है एक चर वाले रैखिक समीकरण, तो ये आपके mid-term exam में आएगा। इसके बाद आगे देखिए आपका चैप्टर नंबर जो तीन है चतुर्भुजों को समझना, ये भी आपके mid-term exam में आएगा। और यहाँ पर देखिए ये कार्यपत्रक संख्या यानी कि वर्कशीट नंबर भी लिखे हुए हैं। क्लास सिक्स का ये वर्कशीट नंबर लिखा हुआ है, क्लास सेवेंथ का ये लिखा हुआ है वर्कशीट नंबर, और class 8 का ये लिखा हुआ है। तो आप चाहें तो ये सब जो वर्कशीट नंबर लिखे हुए हैं ये इसीलिए लिखे हुए हैं ताकि ये जो आपका चैप्टर नंबर दो है ये आप और अच्छे से समझ सको। अगर आप ये जो वर्कशीट नंबर हैं इन्हें आप अच्छे से कर लोगे तो आपको चैप्टर नंबर दो जो है ये बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। इसके हर एक क्वेश्चंस को आप अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो आप हो सके तो वर्कशीट्स को भी सॉल्व कर लेना, ज़्यादा नहीं तो class 8 का तो कर ही लेना। class 8 का ये देखिए ये दिया हुआ है वर्कशीट नंबर, तो इन्हें आप कर सकते हैं। इसी तरह से जो आपका चैप्टर नंबर थ्री है चतुर्भुजों को समझना, तो इसमें भी देखिए ये वर्कशीट नंबर दिए हुए हैं, इन्हें भी आप कर सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट देखिए आपका चैप्टर नंबर पाँच आएगा वर्ग और वर्गमूल, तो ये भी आपके mid-term exam में आएगा। और इसके भी वर्कशीट्स दिए हुए कार्यपत्रक ये आप देख सकते हैं, क्लास सिक्स का एक और नौ, क्लास सेवेंथ का सोलह सत्रह अठारह और class 8 का ये सब दिया हुआ है वर्कशीट्स, ठीक है। तो इन्हें भी आप सॉल्व कर सकते हैं। इसके बाद अगला आपका चैप्टर नंबर सिक्स आ रहा है घन और घनमूल। तो ये जितने भी मैंने आपको अभी तक चार चैप्टर्स बताए हैं ये आपके mid-term exam में आएंगे, ठीक है। आपका mid-term exam जो होगा अक्टूबर में, उसमें ये चारों चैप्टर्स आएंगे। और चैप्टर का नाम आप अच्छे से पढ़ लेना, क्योंकि जो न्यू बुक आई है ncert की वो चेंज होकर आई हैं, तो इसीलिए आप चैप्टर का नाम पढ़ लेना, उसके बाद ही आप चैप्टर्स को करना, ठीक है। तो जो आपका mid-term exam का सिलेबस है यानी कि जो मैंने आपको अभी सिलेबस बताया, ये आपके स्कूल में देखिए पंद्रह सितंबर तक कंप्लीट करा दिया जाएगा। उसके बाद आपका mid-term exam स्टार्ट होगा, ठीक है।
तो अब मैं आपको आपके final exam का सिलेबस बताने जा रहा हूँ। तो final exam के सिलेबस में आपका mid-term exam का सिलेबस भी आएगा, यानी कि जो मैंने अभी आपको चार चैप्टर्स बताए हैं वो भी आपके final exam में आएंगे। और इसके अलावा देखिए चैप्टर नंबर सेवन भी आएगा, राशियों की तुलना। इसके अलावा चैप्टर नंबर आठ बीजीय व्यंजक एवं सर्वसमिकाएँ, ये भी आपके final exam में आएगा। इसके अलावा चैप्टर नंबर नौ क्षेत्रमिति और चैप्टर नंबर ग्यारह सीधा और प्रतिलोम समानुपात, तो ये भी चैप्टर आएगा। इसके अलावा आपका चैप्टर नंबर बारह गुणन खंडन और चैप्टर नंबर तेरह आलेखों से परिचय। तो ये जितना भी चैप्टर्स मैंने आपको बता दिया है ये सब आपके final exam में आएगा, जो कि फरवरी में आपका final exam स्टार्ट होगा, ठीक है। और final exam का सिलेबस आपके स्कूल में इकतीस जनवरी तक कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आपका वार्षिक परीक्षा यानी कि final exam स्टार्ट होगा। तो यही आपका सिलेबस था गणित का हिंदी मीडियम में class 8 का। आई होप आपको अच्छे समझ में आ गया है। तो वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक ज़रूर कर देना, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि इसी तरह के वीडियोज़ आपसे मिस ना हो सके। और ये जो पीडीएफ है ये मैं आपको Telegram group पर सेंड कर दूंगा, वहाँ से डाउनलोड करके आप और अच्छे से अपना सिलेबस पढ़ सकते हैं और समझ सकते हैं, ठीक है। Telegram group ज्वाइन करने का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, उस लिंक पर क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।